दोस्तो आज सुबा मेरे इस Realme 10 Pro Plus के अंदर एक सौप्टेयर आपडेट आया और जैसे ही मैं About Device पर जाके इसका वर्षन चेक किया तो भाई ये क्या है ये Realme ने कौनसा वर्षन दे दिया भाई और ये वीडियो बिल्कुल भी एडिटेट नहीं है आप देख सकतो मैं इसको मूब भी कर रहा हूँ फिर भी ये जो वर्षन वो ही लिखा है मज़क कर रहा था guys actually इसको मैं नहीं लिखा है और चाहे तो आप भी इदर किसी भी टेक्स्ट डाल सकते हो कैसे डाल सकते हो वो ही आजके इस वीडियो का ट्यूटियरियल होगा और ज़द बतम नहीं करते हैं दोस्तो अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को फटा पर सब्सक्राइब कर लो क्योंकि हम इस ट्रैप के वीडियो सी डालते हैं अल्राइट बेसिकली दोस्तो इस चीज आप दोस्तों के साथ प्रांक करने के लिए कर सकते हो क्योंकि यह जो आप्षोन है यह सेरपोर्शिप तभी कम करेगा जबी आपकी डिवाइस के अंदर कोई भी रियाल्मी यूई का आपडेट आएगा ठीके जबी यह आपडेट नीचे आपको ओफिशियल वर्शन लिखा होगा ओफिशियल वर्शन 5.54 GB जो की इस आपडेट का साइज है तो जब यह ऐसा कोई आपडेट आएगा तब भी जाके आप इसको कस्टोमाइज करके कोई भी टेक्स्ट इधर डाल सकते हो फर्स्ट अपल आपको प्लेस्टूर अलग अलग लाइन्स देखने को मिलेगा इन में से आपको एक लाइन ढूणना है जिसका नाम है ओपलास कस्टोम ओटिये वर्शन इन्फो यह वाला लाइन आपको ढूणना है देन इस पर टैप करना है एडिट वेलू और इसको हटके आपको कुछ भी इधर डाल देना है फॉर एक्जांपल अभी मैं मेरा चैनल का नाम डलता हूँ शेप चेंजेस यह डालने के बाद दोस्तो जैसी आप अपने फोन का जो सेटिंग है उसके अंदर जाओगे आपका जो टेक्स्ट है वो चेंज होते हुए दिख जाएगा देख सकते हो अभी एंटी पोर्टर इ जाता है देन अगर आप बैक आते हो तो एगेन जो ओरिजिनल टेक्स था ओफिशियल वर्शन वो एधर आ जाएगा मैं आपको एक बार फिर से चेंज करके दिखाता हूँ और यह है ओप्लास कास्टोम ओटी ए वर्शन इन्फो इस पर टैप करके एडिट वेलू करना है औ और इधर कुछ भी डाल देना है शेप चेंज और एगेन इस पर आते ही यह टेक्स्ट जो कि यह दोस्तो चेंज हो जाएगा तो यह था असका वीडियो दोस्तों इस ट्रिक को यूज करके आप अपने दोस्तों के साथ प्रांक कर सकते हूँ इसको छोड़के और कोई इसका काम नहीं है मुझे रैंडूमली यह चीज सेट इडिट एप के अंदर दिखा तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगे साथ भी शेयर कर दूँ बाकि वीडियो कैसा लगा नीचे ज़रूर कॉमेंट करना और लाइक कर देना चले मिलताम बहुती जल्दी एक नया वीडियो के स तब तक के लिए टेक क्यार बाई बाई